Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में आप पढ़ेंगे इम्परेटिव सेंटेंस की एक exercise. तो इसका पहला सेंटेंस क्या है? He said happy Diwali. तो जब भी सेंटेंस में आ जाए good evening, good afternoon, good morning या हैप्पी दिवाली, हैप्पी होली, तो ऐसे सेंटेंसेस में रिपोर्टिंग वर्ब लगाते हैं विश्ड। तो आ जाएगा ही विश्ड। अब उसने किसे विश किया, इसमें कोई ऑब्जेक्ट दिया नहीं है, तो हम अपनी तरफ से ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं, he wished me happy Diwali, यानी कि उसने मुझे हैप्पी दिवाली विश किया। इसके बाद दूसरा है, अच्छा इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, he wished happy Diwali to me, object ये पीछे आएगा तो he said good night. तो सेंटेंस में जब भी लिखा हो गुड नाइट, गुड बाय, तो ऐसे सेंटेंस में यहाँ पर सेड की जगह बेड का यूज़ करते हैं, बेड। अब किसे गुड नाइट कहा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट मी मान लिया, यहाँ पर हर भी लग सकते हैं, हिम भी लग सकते हैं, ऑब्जेक्टिव केस होना चाहिए, he bade me good night. या इसे अगर पीछे लिखेंगे मी को तो टू से जोड़कर लिख सकते हैं इसकी तरह। तीसरा है she said I beg you pardon, उसने कहा मैं क्षमा मांगती हूँ। तो अब उसने क्षमा किससे मांगी होगी, किसी ना किसी व्यक्ति से। मी भी मान सकते हैं ऑब्जेक्ट, हिम भी मान सकते हैं। तो इधर ऑब्जेक्ट नहीं लिखेंगे क्योंकि उसका अर्थ change हो जाएगा। तो she said that, अब सी ये जो आई है ये बदलेगा सी के अनुसार, तो सी हो जाएगा फर्स्ट पर्सन है, और बैग प्रेजेंट इंडेफिनिट हो जाएगा पास्ट इंडेफिनिट में, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म सी बैग्ड, और माई पार्डन, यानी कि अगर हम ऑब्जेक्ट मी मान के चलें इधर तो यहाँ पर माई हो जाएगा, यानी कि उसने कहा मैं आपसे क्षमा मांगती हूँ। यहाँ पर हम मी को नहीं रख सकते हैं क्योंकि उसका मीनिंग change हो जाएगा सेंटेंस का। अगला है she said let me go to school, उसने कहा मुझे स्कूल जाने दो, तो शी रिक्वेस्टेड टू let. उसके बाद है मी, फर्स्ट पर्सन सी के अनुसार सी का ऑब्जेक्टिव केस आएगा, let her go to school.
Full stop. पांचवा है she said let us go to school. अब जब let us आता है तो इसका अर्थ निकलता है आओ स्कूल चले। इससे प्रपोजल का अर्थ निकलता है, प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव। तो सी, तो जब let us लगा रहता है तो सेट की जगह रखते हैं हम प्रपोज्ड, और सेट टू की जगह प्रपोज्ड टू। तो she said, she proposed that, let us बदलेगा वी शुड में, वी शुड, उसके बाद गो टू स्कूल। इसमें कंजक्शन लगता है that. Let us बदलता है वी शुड या दे शुड में। छठवां है she said to them let us visit some holy place. उसने उनसे कहा आओ कुछ हॉली प्लेस यानी कि पवित्र स्थान विजिट करते हैं। विजिट मीन्स होता है भ्रमण करना या घूमने जाना। तो सी let us लगा है तो हम लगा देंगे यहाँ पर proposed. She proposed to them that, let us की जगह पर वी शुड या दे शुड, हम दे शुड भी लगा सकते हैं। They should visit some holy place. Holy place यानी कि कोई पवित्र स्थान। सातवां है शी सेड टू अस, उसने हमसे कहा let us have a walk to the river side. तो क्या हो जाएगा, ये सेंटेंस मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ और इस सेंटेंस को आप indirect speech में change कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए आपका सेंटेंस सही होगा तो मैं आपके सेंटेंस को लाइक कर दूंगा। अगला सेंटेंस देखते हैं। Radha said let us see the picture, let's not said Meenu. Radha ने कहा let us see the picture, आओ पिक्चर देखते हैं। Let's not said Meenu. Meenu ने कहा नहीं। तो मीनू ने उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया, मना कर दिया। तो क्या हो जाएगा, राधा let us आता है तो proposed, proposed that, let us की जगह पर we should see the picture. Radha ने कहा, राधा ने प्रस्ताव दिया कि हमें पिक्चर देखनी चाहिए। फुल स्टॉप। अब ये जो दिया है रिपोर्टेड स्पीच, इसका रिपोर्टिंग वर्ब ये है, सब्जेक्ट ये है, तो सब्जेक्ट हम पहले लिखेंगे मीनू यहाँ पर लगा लिखेंगे सेड दैट, मीनू ने कहा कि, अब लेट्स नॉट लगा, उसने मना कर दिया तो हो जाएगा we should not. We should not का मतलब हमें नहीं देखना चाहिए, तो यहाँ पर सेड ही लगेगा क्योंकि प्रस्ताव तो इसने रखा राधा ने और मीनू ने कहा कि हमें नहीं देखना चाहिए, वी शुड नॉट, बस इतना ही। We should not, we should not का मतलब है कि वी शुड नॉट का मतलब है we should not see the picture, हमें पिक्चर नहीं देखनी चाहिए। नौवां सेंटेंस देखते हैं। He said let there be no question about me. तो he let there be no question about me, मेरे बारे में कोई क्वेश्चन ना होने दो। ही सेड, तो ही रिक्वेस्टेड, ही रिक्वेस्टेड और उसके बाद लगेगा कंजक्शन दैट और उसके बाद ये देयर बनेगा सब्जेक्ट देयर और लेट बदल जाएगा शुड में और शुड, शुड बी, ये लेट बदल जाएगा शुड में और बी लगा हुआ है, let's there should be no question about me. First person है, ये सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, ही का ऑब्जेक्टिव केस आएगा मी की जगह पर हिम, फुल स्टॉप। लास्ट है the principal said to the head boy. Principal ने मुख्य लड़के से कहा, हेड बॉय का मतलब है ऐसा लड़का क्लास में जो दूसरे बच्चों की एक्टिविटी पर ध्यान रखता है। Let the boy come in, लड़के को अंदर आने दो। तो द प्रिंसिपल ऑर्डर्ड, केवल लेट लगा हो सेंटेंस में तो ऑर्डर्ड, रिक्वेस्टेड या एडवाइज्ड लिखते हैं हम रिपोर्टिंग वर्ब की जगह। Ordered the head boy to let the boy come का क्या हो जा, हो जाता है गो, कम बदलता है गो में। डियर स्टूडेंट्स, इस प्रकार से ये सेंटेंस कंप्लीट होते हैं। वीडियो आपको पसंद आई हो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।